इस बीच बड़ी खबर आपको बता दे यूपी में चनाफ से पहले समाजवादी पार्टी के भीतर बड़ी कींचतान की खबर है मुनायम परिवार के समसे करीबी रहे आजम खान और अखिलेश यादव में ही अनबन की खबर आई है बज़ा टिक्टो की मांग को बताया ज़ा रहा है और जानकारी के मताबिक जेल में बंद आजम खान ने अखिलेश उसे अपने बारहा समर्थकों के लिए टिकट की मांग की थी लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया नतीजा आजम खान नाराज हो गए है कहाजवारा है कि आजम खान अब इमरान मसूद कादिर राना जैसे नेताओं के संपर्क में है सवाल ये कि क्या आजम खान अपना अलग गुट बनाएंगे आजम खान का अगला कदम क्या होता है इस पर निगाहे हैं क्योंकि आजम खान की जो मांग थी उसको इंकार कर दिया अखिलेश यादव ने आजम खान 12 टिकट मांग रहे थी अपने समर्थकों के लिए लेकिन अखिलेश तयार नहीं है ऐसा सुत्रों के हवाले से खबर है ऐसे में आजम खान अगला कदम क्या उठाते हैं इस पर लगातार अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे यूपी में अखिलेश यादव ने पहली बार विधान सभा का चुनाव लड़ने का एलान किया है